नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा मूंगफली खाने के कौन-कौन से फ़ायदे। जी हाँ दोस्तों, कच्चा मूंगफली का दाना खाने से इस बारे में आपको मैं संपूर्ण जानकारी दूंगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें, रेड कलर का बटन इसे दबाकर आप सब्सक्राइब करें, बाजू में एक बेल है इसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी इसे लाभ उठा सकें। दोस्तों, आप फेसबुक, व्हाट्सएप और भी मीडिया के द्वारा आप इसको जो है लोगों तक पहुंचा सकते हैं, अपने दोस्तों को पहुंचा सकते हैं। दोस्तों, सेंग दाना यानी कि मूंगफली, जी हाँ दोस्तों, ये गरीबों का बादाम है। इसमें इतने विटामिन, इतना सब कुछ पाया जाता है जिसके बारे में आप जानते होंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको मोटे तौर पर फटाफट बता देता हूँ, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना चाहता, फिर भी बताता हूँ मैं। मूंगफली सर्दियों का सबसे लोकप्रिय टाइम पास है। ठंड में दोस्त यारों के साथ बैठकर मूंगफली खाने का ज़बरदस्त और एक अपना ही मज़ा होता है। इसे सस्ता बादाम भी कहा जाता है। दोस्तों, इस बात से ये अनुमान लगाया जा सकता है कि इसमें लगभग वो सारे तत्व पाए जाते हैं जो बादाम में होते हैं, लेकिन ये बेहद सस्ती कीमत पर होता है। मूंगफली की अपनी मिठास होती है, लेकिन कम लोगों को ही पता होगा कि ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़बरदस्त फ़ायदेमंद है। ज़्यादातर लोग तो इसे स्वाद के लिए ही खाते हैं, पर यकीन मानिए दोस्तों, इसमें होने वाले फ़ायदे जानेंगे आप तो हैरान हो जाएंगे। और अब जब खाएंगे, अब जब भी मौका मिलेगा तो आप मूंगफली ज़रूर खाएंगे। मूंगफली के सेहत का ख़जाना है इसके अंदर। इसमें पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है जो शरीर वृद्धि के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप किसी कारण से दूध नहीं पी पा रहे हैं तो यूँ मूंगफली खाना चालू कर दीजिए। भाई, दूध नहीं पी पा रहे आप तो मूंगफली का सेवन करें, ये दूध की कमी को पूरा करेगा। दूध में जो पोषक तत्व पाए जाते हैं वही जो है मूंगफली में पाए जाते हैं। मूंगफली में पर्याप्त मात्रा में जो है आयरन, कैल्शियम और जिंक पाया जाता है। इसके अलावा इसे खाने से ताकत मिलती है। ये विटामिन ई और विटामिन बी सिक्स से भरपूर होता है। मूंगफली खाने के आठ फ़ायदे जो मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा।
मूंगफली में मौजूद तत्व पेट से जुड़ी कई समस्याओं से राहत देता है। इसके नियमित सेवन से कब्ज़ की समस्या दूर होती है। दोस्तों, अगर आप कब्ज़ से परेशान हैं तो आप जो है एक मुट्ठी रोज़ जो है आप मूंगफली का कच्चा दाना खाइए। इसको खाने से आपको जो फ़ायदा होगा वो तो खाने के बाद आपको पता लगेगा, लेकिन मोटे तौर से मैं आपको बता रहा हूँ कि पेट में जो है गैस या कब्ज़ जैसी समस्या है, वो निश्चित रूप से समाप्त हो जाएगी दोस्तों। तो अपने से, अपने जो है दैनिक आहार में एक मुट्ठी मूंगफली, कच्ची मूंगफली का दाना ज़रूर शामिल करें। दूसरा फ़ायदा क्या वो मैं आपको बता देता हूँ, मूंगफली खाने से शरीर को ताकत मिलती है। इसके अलावा ये पचा, पाचन क्रिया को बेहतर रखता है, पाचन क्रिया को बेहतर बनाता है। तो दोस्तों, रोज़ाना एक मुट्ठी में जितना भी मूंगफली का दाना आता है वो सब खा जाइए, चबा चबा कर खाइए, कच्चा खाइए। इससे जो है आपकी पाचन क्रिया निश्चित रूप से ठीक हो जाएगी। गर्भवती महिलाओं के लिए मूंगफली खाना बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें गर्भ में पल रहे बच्चे का विकास होता है। क्योंकि मूंगफली में तरह तरह के विटामिन पाए जाते हैं, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कितने सारे विटामिन पाए जाते हैं, जो बच्चा और जच्चा दोनों के लिए बहुत लाभकारी होते हैं। तो जो माताएँ बहनें जो गर्भावस्था में हैं, वो अगर मूंगफली का सेवन करें तो जो है माँ और बच्चे दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। माँ के शरीर में ताकत रहेगी, बच्चे के इसमें ताकत जाएगी, बच्चा भी स्वस्थ रहेगा, माँ भी स्वस्थ रहेगी। तो अब जो है आप जो है गर्भावस्था में कम से कम एक चम्मच मूंगफली का दाना ज़रूर खाएँ। ज़्यादा नहीं खा सकते हैं, खाने में दिक्कत हो रही है तो एक चम्मच खा लें। ये अगर आप बादाम नहीं खा पा रहे हैं तो इसको खाएँ, अन्यथा ड्राई फ्रूट तो ड्राई फ्रूट होता है, लेकिन ये भी कोई कम नहीं। मूंगफली का दाना प्रतिदिन आपको एक चम्मच खाना है। जो माताएँ गर्भ अवस्था में हैं या जो है जिनको जो है अभी अभी बच्चा हुआ है वो भी खा सकते हैं। तो एक चम्मच से ज़्यादा ना खाएं, और अगर ज़्यादा खाने की इच्छा हो तो अपने डॉक्टर से संपर्क करके उनसे बात करके ज़्यादा मात्रा में भी खा सकते हैं। ओमेगा छः से भरपूर मूंगफली त्वचा को कोमल और नम बनाए रखता है। कई लोग मूंगफली के पेस्ट का इस्तेमाल फेस पैक की तरह करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं आपकी त्वचा हो कोमल, नरम, मुलायम, तो मूंगफली का जो है पेस्ट बना लें और इसे फेस पैक की तरह इस्तेमाल कर लें। बिल्कुल सिंपल तरीका है दोस्तों।
मिक्सी में इसको पीस लें, थोड़ा सा पानी डाल लें। पानी नहीं है तो इसमें थोड़ा सा जो है दूध डाल दें। दूध और पानी मिक्स करके आप जो है एक पेस्ट बना लें और इसे पूरे चेहरे पे लगा दें। फेस पैक तैयार है, सूखने दें 20 से 25 मिनट। जब वो सूख जाए तो ठंडे पानी से धो लें। तो देखिए आपकी त्वचा बिल्कुल मुलायम, नरम, कोमल हो जाएगी और दिखने में बड़ी सुंदर लगेगी। मूंगफली खाने से दिल से जुड़ी बीमारी होने का खतरा कम होता है। तो दोस्तों, मूंगफली के दाने को अपने भोजन में ज़रूर शामिल करें। अगर आपको दिल की बीमारी है तो भी और नहीं है तो भी। अगर नहीं है तो अगर आप ये खाते हैं तो आपको कभी नहीं होगी दिल की बीमारी, और अगर है तो वो धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी, क्योंकि इसमें ऐसे तत्व पाए जाते हैं वो जो दिल से जुड़ी बीमारी को ठीक कर देते हैं। तो अब ध्यान रखिए कि आपको मूंगफली के दाना एक मुट्ठी रोज़ खाना है। मूंगफली के नियमित सेवन से खून की कमी नहीं होती है, यानी कि जिनके अंदर खून की कमी है वो मूंगफली का दाना खाएं एक मुट्ठी रोज़, इससे जो है खून में बढ़ोतरी होगी। बढ़ती उम्र के लक्षणों को रोकने के लिए मूंगफली का सेवन कर सकते हैं। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट बढ़ती उम्र के लक्षण जैसे बारीक रेखाएं और झुर्री को बनने से रोकता है। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके जो चेहरे में जो है ज़्यादा ही आपको रेशेस दिखाई दे रही, झुर्रियाँ दिखाई दे रही है, तो इसका जो फेस पैक बना के लगाएं, साथ में इसको अपने डाइट में भी शामिल करें। एक मुट्ठी रोज़ खाएं, इससे जो है अंदरी रूप से आप मजबूत होंगे और बाहरी रूप से आपकी त्वचा एकदम बिल्कुल खिली निखरी रहेगी, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएगी धीरे धीरे करके। तो आप इसको जो है हर सप्ताह एक बार कर सकते हैं आसानी से फेस पैक के रूप में, तो बहुत फ़ायदा होगा दोस्तों। इसमें कैल्शियम और विटामिन डी की पर्याप्त मात्रा होती है। ऐसे में इसके सेवन से हड्डियाँ मजबूत बनती है। तो अगर आप चाहते हैं हड्डियाँ मजबूत हो तो इसके लिए आप जो है रोज़ एक मुट्ठी जो है जो है मूंगफली का दाना इस्तेमाल करें दोस्तों। मूंगफली का दाना कच्चा खाना चाहिए दोस्तों, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। कच्चा मूंगफली का दाना खाएंगे तो उसके सारे विटामिन उसके अंदर होते हैं। दूसरी बात, मूंगफली के दाने को जब भी खाएं तो खूब चबा चबा के खाएं, अच्छी से जो है उसको चबाना बेहद ज़रूरी है दोस्तों। जितना अच्छे से चबाएंगे महीन कर महीन हो जाएगा, शरीर में उतने आसानी से घुलेगा और उसका पूरा बेनिफिट आपको मिलेगा। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि सिंगदाना जो है यानी कि मूंगफली का दाना बहुत सारी बीमारियाँ ख़त्म कर देता है, बहुत सारी बीमारियाँ होने ही नहीं देता है। तो आप जो है इसको खाइए, बहुत सस्ता।